नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के अपने इस वीडियो में हम लोग जिस विषय पर बात करने जा रहे हैं, यह दरअसल एक ऐसा विषय है जो RO ARO की मुख्य परीक्षा में आपके सिलेक्शन का आधार तय करता है। क्योंकि एक तरफ इस विषय का RO ARO मेंस में वेटेज तो 30% का है ही, यानी 400 में से 120 नंबर का यह पूछा ही जाता है, परंतु उसके साथ साथ इसकी महत्ता इस बात से अधिक प्रमाणित होती है जब आप ये जानते हैं कि यह विषय दरअसल मेंस की परीक्षा में कॉम्पिटिटिव एडवांटेज दिलाने वाला विषय होता है। यानी यहां पर यह एक ऐसे विषय के रूप में उभरता है जिसमें आप अपने प्रतिस्पर्धी की तुलना में 10, 15 या उससे भी अधिक अंक की बढ़त हासिल कर सकते हैं, महज कुछ प्रैक्टिस से, कुछ नॉलेज से, कुछ उस पर अभ्यास करके। हम लोग बात कर रहे हैं निबंध विषय पर, जिसे आमतौर पर एस्पिरेंट्स की दुनिया में एक इग्नोर्ड विषय माना जाता है। यहां पर यह निबंध भाई साहब भी चीख चीख कर ही बोल रहे हैं कि I am ignored but important. यह विषय इग्नोर्ड क्यों हो जाता है? क्योंकि हम में से ज्यादातर लोग मेंस के स्तर पर जाकर के और ज्यादा से ज्यादा अपना time history, geography, polity, economy जैसे विषयों को ही पढ़ने में लगा देते हैं। परंतु हमें यह याद रखना चाहिए कि जिस पॉलिटी, जिस इकोनॉमी को पढ़ने में हम लोग अपना समय ज्यादा खपा रहे हैं, वह उस परीक्षा में मेंस के स्तर पर पूछा जाएगा 7-8 नंबर का, जबकि निबंध का पेपर पूछा जाएगा 120 नंबर का। और इस वजह से अगर आप केवल पॉलिटी पढ़ने भर जितना समय भी निबंध के लिए दे देंगे तो यहां पर आप अपने कॉम्पिटिटर्स की तुलना में 15 से 20 अंकों की बढ़त बना सकते हैं। हालांकि फिर भी यह जानते हुए भी एस्पिरेंट्स द्वारा इतना ज्यादा इस पर ध्यान इसलिए भी नहीं दिया जाता है क्योंकि निबंध लेखन दरअसल अपने आप में एक आर्ट है। और जब भी हम लोग कोई और पेपर दे के निकलते हैं, मान लीजिए जीएस का पेपर दे के निकलते हैं या हिंदी ऑब्जेक्टिव का पेपर दे के निकलते हैं, कई सारे प्रश्न ऐसे होते हैं जो हम लोगों को नहीं आते हैं, कुछ गलत हो जाते हैं, तो इस वजह से सभी के चेहरे की मुद्रा जो है वो थोड़ी सशंकित टाइप की रहती है। लेकिन जब निबंध का पेपर दे के आदमी बाहर आता है तो उस समय में हर कोई आत्मविश्वास से लबरेज ही रहता है, उसके चेहरे पर बेहद संतुष्टि का भाव रहता है और खुद पर नाज होने वाली फीलिंग आती है कि आज तो मैंने अपने स्तर पर बहुत ही कलम तोड़ राइटिंग की है। उसका कारण यही है कि निबंध किसी खांचे पर आधारित, किसी फॉर्मूले पर आधारित नहीं लिखा जाता है। निबंध कोई साइंस नहीं है कि उसमें आप फॉर्मूला रख दिया, उसका उत्तर आ गया तो मिलान कर लिया कि हाँ मैंने सही किया या नहीं किया, बल्कि ये एक आर्ट है और आर्ट में हमेशा ये गुंजाइश रहती है। सभी को ये लगता है कि मैंने अच्छा ही लिखा है, परंतु उसके भी अपने मानक हैं, उसके भी अपने पैमाने होते हैं और उस आधार पर उसको जांचा जाता है। और यही आश्चर्य वाला भाव तब उत्पन्न होता है जब रिजल्ट आता है और रिजल्ट में बाद में हम लोगों को पता चलता है कि यार पूछा तो उसमें नारी विमर्श था जिसमें मैंने नारी सशक्तिकरण पर याद किया हुआ निबंध लिख दिए। याद रखना है, निबंध का एक एक टॉपिक यहां पर जो पूछा जाता है वह उतना आसान रहा नहीं है। निबंध के लिए हम लोग थोड़ी बहुत भी प्रैक्टिस, यदि अभी के हिसाब से देखा जाए तो यदि हम लोग प्रतिदिन का केवल एक एक घंटे की प्रैक्टिस भी औसतन कर लिए तो अपने आप में ये समग्रता के साथ आपके निबंध के विषय को इतना मजबूत कर देगा कि आप मेंस में औरों से 15 से 20 नंबर की बढ़त बना सकते हैं। और इसीलिए आज के अपने इस वीडियो में हम लोग निबंध से संबंधित कुछ रणनीतियों पर डिस्कस करेंगे।
अपने पिछले वीडियो में, मेंस की STRATEGY के वीडियो में हम लोगों ने यह डिस्कस किया था कि निबंध का विषय जो है वो 120 नंबर का पूछा जाता है 400 में, यानी लगभग 30% की इसकी वेटेज निकलती है। और यही कारण है कि यहां पर जो टॉपर्स होते हैं, जो वास्तव में सेलेक्ट होते हैं आरओ की परीक्षा में, उनका यदि आप निबंध के स्कोर को एनालाइज करेंगे पिछले वर्षों की मार्कशीट के आधार पर, तो वो 75-76 से कम नंबर कभी भी नहीं रहते हैं। अर्थात उन लोगों ने प्रॉपर प्रैक्टिस की होती है। ऐसा नहीं है कि अन्य ज्यादातर अभ्यर्थियों की तरह सीधा जाकर कयामत वाले दिन पर ही पहला निबंध लिख रहे हैं और इस बात के आत्मविश्वास में डूबे हैं कि बचपन में हमने बहुत निबंध लिखे हैं। बचपन वाले निबंध अलग होते हैं, यहां पर निबंध अलग होते हैं। यहां पर देखा जाए तो उसी वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि हमारा ये टारगेट रहेगा कि 120 में से हम लोग 80 नंबर तक स्कोर करने की कोशिश करेंगे, तभी हम लोग सेफ स्कोर में पहुंच सकते हैं। और इसके लिए ये 80 नंबर तक स्कोर करना इतना आसान नहीं है। यहां पर दरअसल आपको 50 से 60 निबंधों की कम से कम प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और उसके साथ में ये जो 50-60 निबंध हैं इनकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। और उसके साथ साथ आप देखिए तो जो निबंध के, अगर जिनको पैटर्न ना पता हो उनको मैं बता दूं कि यहां पर 3 निबंध पूछे जाते हैं। 600 शब्दों के निबंध यहां पर आपको लिखने रहते हैं, यानी कुल मिलाकर 1800 शब्दों का निबंध लिखना है, जो अपने आप में बहुत ज्यादा नहीं लिखना है। लेकिन यदि आप पर्याप्त अपना सोच विचार के आराम से भी लिखेंगे तो ये इतना लिख जाता है, पेपर छूटता नहीं है। परंतु ये जो निबंध होता है इसमें एक निबंध आपका पूछा जाता है 40 नंबर का, 40 गुणा 3 120 नंबर का ये पूरा पेपर होता है। इसमें हमें कितना स्कोर करना चाहिए, तो जैसा कि मैंने टारगेट बताया है 80 नंबर लाने के लिए आप लोग इतना तो समझ ही गए होंगे कि इन तीन निबंधों में लगभग ऑन एन एवरेज की यदि बात करें तो हमारे 27-27 नंबर प्रत्येक निबंध में आने चाहिए। और वास्तव में ये 27 नंबर लाना इतना आसान नहीं होता है। यहां पर एक बात आप लोग भी जानते होंगे कि हर विषय पर हमारी समान, हमारा समान अधिकार नहीं हो सकता है, हमारी समान पकड़ नहीं हो सकती है। इसलिए हो सकता है कि आपके कुछ सेक्शन में, सेक्शन ए में हो सकता है आपके 30 नंबर आ जाएं, तो कुछ किसी दूसरे सेक्शन में 26-27 नंबर आ जाएं, तो किसी दूसरे तीसरे सेक्शन में आपका जो खराब निबंध हुआ उसमें 24-25 नंबर भी आ सकते हैं, तो भी आपका काम चल जाएगा। समझने वाली बात यह है कि कौन सा सेक्शन ऐसा हो सकता है जिसमें हमें, हम बढ़त बना सकते हैं। और जो निबंध के पेपर में 3 सेक्शन पूछे जाते हैं उनमें से कौन सा सेक्शन होता है। अब देखिए, जिनको नहीं पता है उनको मैं बता दूं कि यहां पर 3 सेक्शन होते हैं और इन 3 सेक्शन में जो सेक्शन ए होता है उसके तीन-तीन विषय होते हैं। एक साहित्य वाला हो गया, एक सामाजिक हो गया, एक राजनीतिक हो गया। सेक्शन बी में आपका 3 विषय होता है जिसमें आपका कृषि हो गया, पर्यावरण प्रौद्योगिकी हो गया, आर्थिक हो गया। और सी में हो गया आपका एक तो करंट अफेयर्स से रिलेटेड पूछ लेता है, एक प्राकृतिक आपदा से रिलेटेड पूछ लेता है और एक उसके साथ में विभिन्न योजनाओं से संबंधित पूछ लेता है। इस प्रकार के 9 सेक्शन बनते हैं। इन तीनों में से आपको एक एक निबंध लिखना रहता है, इन तीनों में से ही एक एक निबंध लिखना रहेगा। ऐसा नहीं है कि 9 में से 3 लिखने हैं। अब समस्या यह आती है कि इन तीनों में से कौन सा ऐसा सेक्शन हम लोग ले सकते हैं जो हमारे लिए बढ़त बनाने वाला हो सकता है, यानी जिस पर हम कमांड अच्छी कर सकते हैं, जिसमें हमें 30 नंबर तक लगभग स्कोर करना है, ऐसा कौन सा सेक्शन है। तो ऐसा सेक्शन ज्यादातर लोग इसमें कृषि को मान लेते हैं, कुछ लोग इधर सामाजिक या राजनीतिक को मान लेते हैं।
आपको यह याद रखना है कि जब 2014-15 के पहले वाली कॉपी थी, उस समय में क्या होता था कि कॉपी में कुछ भी लिखा नहीं रहता था, प्रश्न नहीं लिखे रहते थे, आपको केवल और केवल आंसर कॉपी मिलती थी प्लेन, और उसमें आपको अपने हिसाब से आपको अगर ये इसका भी निबंध पसंद आ रहा है तो यही वाला सबसे पहले लिख दिए, और उस हिसाब से आपका फर्स्ट इंप्रेशन परीक्षक के ऊपर, कॉपी चेक करने वाले के ऊपर फर्स्ट इंप्रेशन उसी हिसाब से जाता था। परंतु अब की जो स्थिति है वहां पर अगर ये आपकी कॉपी रहती है तो यहां पर पहले ही आपका सेक्शन ए के तीनों निबंध दे देगा और उसके बाद लगभग पांच से छह पेज छोड़ करके फिर दूसरा निबंध यहां पर लिखा रहेगा। तो यहां पर क्या है कि अब आपके पास ये मजबूरी है कि आपको सेक्शन ए के निबंध को ही सबसे पहले अटेम्प्ट करना है, सेक्शन ए के ही निबंध को सबसे पहले अटेम्प्ट करना है। और सेक्शन ए के भी निबंध को अब किसमें हमें जो है, तो यानी कि हमें सबसे ज्यादा मजबूत किसको करना है, सेक्शन ए को करना है। सबसे पहली बात तो ये अपने दिमाग में बैठा लीजिए कि सबसे मजबूत सेक्शन ए को करना है, जहां पर सामाजिक, राजनीतिक और साहित्य और संस्कृति संबंधित निबंध पूछे जाते हैं। और एक बात का ध्यान और भी रख लीजिएगा कि इसके साथ साथ कि आपका जो साहित्य और संस्कृति वाला विषय है उसको इग्नोर बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि कई लोग ऐसा होता है कि सामाजिक और राजनीतिक निबंधों पर पकड़ बना लेते हैं किंतु साहित्य वाले को छोड़ देते हैं। साहित्य वाले को भी आप नहीं छोड़ सकते हैं, उसका भी कारण है क्योंकि जैसे कई बार उन्होंने ऐसा करा है कि अब जैसे सेक्शन ए है, सेक्शन ए में अगर ये तीन निबंध पूछे गए हैं, एक ये सामाजिक वाला और एक ये मान लीजिए साहित्य वाला, एक ये राजनीतिक वाला। राजनीतिक वाले मान लीजिए पूछ लिया जाता है कि जैसे न्यायिक सुधार हो गया, न्यायिक सक्रियता हो गया, चुनाव सुधार हो गया, लोकतंत्र में सुधार हो गया, एक साथ एक चुनाव हो गया, इस प्रकार के निबंध। सेक्शन बी, सेक्शन ए के ही सामाजिक क्षेत्र में मान लीजिए पूछ लिया जाता है नारी सशक्तिकरण। सेक्शन ए में मान लीजिए पूछ लिया गया साहित्य और संस्कृति का अंतर संबंध, इससे संबंधित कुछ भी पूछा जा सकता है, तुलसीदास, कबीरदास, कुछ भी ऐसा पूछ सकते हैं। जरूरी नहीं है कि ये केवल अपने ही सेक्शन में रह के प्रश्न पूछें, बल्कि कई बार ये इंटरचेंज कर देते हैं, यानी आपस में कोरिलेट कर देते हैं। जैसे ज्यादातर निबंध इसी प्रकार के आते हैं, जब ये आपस में इसको इससे कोरिलेट करके बना देते हैं, साहित्य समाज का दर्पण है, साहित्य समाज का प्रतिबिंब है, साहित्य समाज के पुनर्निर्माण करता है। इसको अब हो सकता है कि ये राजनीतिक वाले को साहित्य से जोड़ दें कि राजनीति में साहित्य की भूमिका, हो सकता है कि ये समाज को राजनीति से जोड़ दें, मान लीजिए धर्म और राजनीति, इस तरह के कोई भी विषय बना सकते हैं। और ये जो है एक बार ऐसा भी हुआ है कि तीनों के तीनों विषय को साहित्य से ही रिलेट कर दिया, तो आप साहित्य से भाग नहीं सकते हैं। आपको सेक्शन ए इतना मजबूत करना है कि उसमें तो आपको फर्स्ट इंप्रेशन इतना जबरदस्त बना लेना है कि आपका निबंध जो है, क्योंकि कोई भी होता है वो कॉपी पूरी पूरी एक तरफ से नहीं पढ़ता है, बल्कि वो शुरुआती निबंध की शुरुआती भूमिका पढ़ लिया, पहला पैराग्राफ पढ़ लिया, फिर सीधा निष्कर्ष पढ़ लिया। अब यहां पर आपको यह ध्यान रखना है कि जो भूमिका है, भूमिका कैसे लिखें ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए, क्योंकि भूमिका ही दरअसल आपका फर्स्ट इंप्रेशन क्रिएट करती है। मेन बॉडी में आपके भटकाव नहीं होना चाहिए, एक फ्लो होना चाहिए, प्रवाह होना चाहिए, ताकि एकदम निबंध को पढ़ने में इंटरेस्ट बना रहे और निबंध जो है वो धारा की तरह बहे, मक्खन की तरह फिसले। और उसके साथ में निष्कर्ष एक ऐसा स्थान होता है जहां पर आपको फाइनली अंक मिलने होते हैं, तो वह भी आपका बेहतरीन होना चाहिए।
इसके साथ साथ में आपकी शब्दावली, आपके शब्द अच्छे होने चाहिए, आकर्षक शब्द होने चाहिए। आकर्षक शब्द का मतलब यह नहीं है कि आपको क्लिष्ट शब्दों का प्रयोग करना है, क्लिष्ट शब्द अलग हैं। आकर्षक का मतलब अगर आप साहित्यिक प्रकार का निबंध लिख रहे हैं तो वहां पर कुछ साहित्यिक शब्दावली डालिए, अगर आर्थिक निबंध लिख रहे हैं तो आर्थिक शब्दावलियों का प्रयोग कीजिए, पर्यावरण पर्यावरण के निबंध लिख रहे हैं तो वहां पर पर्यावरणीय शब्दावलियों का प्रयोग कीजिए। कुछ इस प्रकार से आकर्षक शब्दों का भी प्रयोग करना है और जाहिर सी बात है कि थोड़ा सा मतलब स्टैंडर्ड जो शब्द होते हैं उसका प्रयोग करना है। और उसके साथ साथ आपको कविताओं, सूक्तियों इत्यादि का भी प्रयोग अपने निबंध में बनाकर रखना है। जो डेटा है उनका निबंध बना, डेटा का प्रयोग करते रहना है। ये जो कविता, सूक्ति, उदाहरण इत्यादि का प्रयोग किया जाता है, कई लोग ऐसा भी होता है, ज्यादातर एस्पिरेंट्स ऐसा करते हैं कि वो निबंध के नाम पर केवल कविताओं को ही पढ़ते हैं बस, बाकी फिर सीधा ईश्वर पर छोड़ देते हैं और अपने ऊपर एकदम कॉन्फिडेंस के साथ में एग्जाम देने जाते हैं कि मैं तो सीधा वहां पर ही लिखूंगा। लेकिन ये याद रखना है कि केवल ज्यादातर लोगों के साथ मैंने ऐसा देखा है कि वो केवल कविताओं, सूक्तियों, उदाहरणों को ही प्रयोग करते हैं और इस वजह से उनकी जो निबंध उनके होते हैं उसमें कहीं ना कहीं कविताओं का वमन दिखता है, यानी वॉमिटिंग हो जाती है, यानी इतना ज्यादा अतिरेक हो जाता है कि वो फिर एग्जामिनर के मन में एक गलत प्रभाव क्रिएट करता है कि ये मुझे कविताओं से उलझाना चाहता है, गुमराह करना चाहता है, यानी इसके पास तथ्य कमजोर है। तो कितने कविताएं रखनी चाहिए, कितने उदाहरण रखने चाहिए, कितने सूक्तियां रखनी चाहिए, कौन कौन सा डेटा डालना चाहिए, कोई ऐसा डेटा नहीं डालना चाहिए जिससे सरकार खारिज करती हो, ये सभी बातें हम लोगों को ध्यान में रखनी है। इकोनॉमिक सर्वे, इकोनॉमिक बजट, इसका निबंध जो है हम लोग अपने निबंध में कैसे कर सकते हैं, ये सभी बातें ध्यान देने योग्य है। और इसी पर हम लोग आज के अपने इस वीडियो में समझ रहे हैं निबंध को कैसे तैयार करना है। इसका एक मोटा सा खाका यदि मैं बताऊं तो निबंध दरअसल इन तीन विषयों पर आधारित हो, इन तीन आधार बिंदु इसके हो सकते हैं। पहला होता है थॉट जनरेशन, यानी कोई भी आपका निबंध का विषय दिया गया उस पर आपको विचार क्रिएट होने चाहिए, यानी आपको उसमें लिखना क्या है, आपके पास तथ्य क्या है, वो समझ में आना चाहिए। जब इस स्तर पर आप काम कर लेंगे तो उसके बाद फिर आपको राइटिंग प्रैक्टिस भी करनी चाहिए साथ साथ, कि मतलब इस तथ्य को आपको जानना ही नहीं पर्याप्त है, आपको याद है वही नहीं पर्याप्त है, बल्कि उसके साथ में आप लोग राइटिंग भी कर सकते हैं, यानी उसको बार बार लिखने की भी कोशिश कीजिए। क्योंकि अगर आप लोग ऐसा करते हैं कि आप किसी बुक को उठा लाए और वहां से निबंध रटने की कोशिश किए चतुर रामलिंगम की तरह कि हम समझेंगे नहीं, हम बस रट लेंगे, तो वो रटने वाला चीज आपका बहुत ज्यादा समय तक नहीं टिकेगा। फिर उसमें वही होता है कि पूछा जाएगा दलित विमर्श और आप लिखाएंगे कि किस प्रकार से जातियों का उद्भव पराभव हुआ, वो सब नहीं लिखना है, एकदम कंप्लीटली डिफरेंट है। नारी विमर्श और नारी सशक्तिकरण कंप्लीटली डिफरेंट है, ऐसा हो चुका है, ये दोनों विषय पहले आ चुके हैं, इसलिए मैं इन पर बात कर रहा हूं कि राइटिंग प्रैक्टिस भी बहुत जरूरी है और राइटिंग प्रैक्टिस के साथ में उसका इवैल्यूएशन यानी मूल्यांकन भी जरूरी है, ताकि हमें अपनी कमियों का अंदाजा लग सके, हमें समझ में आ सके कि कहां पर प्रवाह की कमी हो रही है, कहां पर व्याकरणिक त्रुटियां हैं, क्योंकि यहां पर 120 नंबर जो पूछा जा रहा है वो 400 में पूछा जा रहा है, यानी 30% का वेटेज है। इसलिए इस पेपर में खासतौर पे आरओ के पेपर में यहां पर व्याकरणिक त्रुटियां भी नहीं चलेंगी। कारण यह है कि आपसे अच्छा लिखने वाले, बगैर कोई त्रुटियों के एकदम शुद्ध लिखने वाले, अच्छी हैंडराइटिंग में लिखने वाले भी तमाम हैं और सीट्स लिमिटेड हैं। तो इस वजह से जो पीसीएस की परीक्षा में होता था, जहां पर निबंध का वेटेज ही कम होता था तो चल जाता था, परंतु यहां पर निबंध का वेटेज अच्छा खासा है, इसलिए हर स्तर पर हमें बहुत ज्यादा सतर्क रहना है। इसकी तैयारी केवल कॉग्निटिव स्तर पर यानी संज्ञानात्मक स्तर पर थॉट्स जनरेशन तक ही नहीं सीमित आप रख सकते हैं कि आप कोई बुक ले लिए और कोई नोट्स ले लिए या फिर कहीं कुछ लिखा हुआ निबंध ले लिए और उसी को याद कर लिए और बस जाके रटाए, बल्कि लिखा है, बल्कि उसके साथ साथ में आपको राइटिंग प्रैक्टिस भी करनी होगी और इवैल्यूएशन भी करना होगा। कुल मिलाकर इस पूरे निबंध के पेपर की तैयारी के तीन आधार बिंदु है। यदि आप इन तीनों पर काम करते हैं तो निश्चित तौर पर आपके पास अभी इतना समय है कि आप आराम से इसमें अच्छे खासे अंकों की बढ़त बना सकेंगे। इसकी तैयारी के लिए मैंने यहां पर इसकी तैयारी के लिए दो तरह से हम लोगों ने डिसाइड किया है। देखिए, दो प्रकार से इसकी हम लोग तैयारी करेंगे। एक हो जाएगा पेड बैच के माध्यम से, एक है फ्री बैच के माध्यम से। पेड बैच को पहले समझते हैं इसमें क्या है। पिछले साल भी हम लोगों ने इसी समय पर लगभग मार्च में ही 6 मार्च को पेड बैच शुरू किया था। हालांकि उसकी जो लोग जुड़े हुए हैं उनसे मैं बता दूं कि उसकी समयावधि को एक वर्ष एक्सटेंड कर दिया गया है मेंस की परीक्षा तक। यहां पर देखते हैं तो पेड बैच में क्या क्या चीजें रहती हैं। तो आपके जो फंडामेंटल्स वीडियो है कि निबंध क्या है, निबंध क्यों पूछा जाता है, निबंध की भूमिका, निष्कर्ष लिखने के कितने तरीके होते हैं, किस प्रकार से लिख सकते हैं, एक टॉपिक को उठा करके उस पर 10 तरह की भूमिकाएं लिखना, एक टॉपिक को उठा करके 5-6 तरह के निष्कर्ष लिखना, वो सभी बातों की प्रैक्टिस इसमें कराई जाती है। निबंध में प्रवाह कैसे लाएं वो समझाया जाता है। लघुकरण विस्तारीकरण की कला, यानी एक वाक्य से हमें 50 वाक्य कैसे बनाने हैं ये आना चाहिए, और 50 वाक्य से एक वाक्य कैसे बनाने हैं ये आना चाहिए। निबंध का सबसे बेसिक तत्व है जो हमें सीखना चाहिए। आकर्षक भाषा का प्रयोग कैसे करें, कहां से नए शब्द सीख सकते हैं, उसके साथ साथ विराम चिन्हों का प्रयोग किस प्रकार से करना है, ये सभी कुछ फंडामेंटल वीडियोस हैं। इस पर जो है हम लोग अपने पेड बैच में काम भी करते हैं। यहां पर आप देख भी सकते हैं, बल्कि ये मैंने लगा दिया है, अगर आपको ना दिख रहा हो तो मैं थोड़ा सा जूम कर दूं। निबंध क्या और क्यों, आकर्षक भाषा में कैसे लिखें, तो निबंध के लिए आकर्षक भाषा सीखना, भूमिका कैसे लिखें, भूमिका लिखने के विभिन्न तरीके, भूमिका के उदाहरण, लघुकरण विस्तारीकरण की कला, मेन बॉडी कैसे लिखें, भूमिका लेखन की प्रैक्टिस, ये सभी चीजें देखिए इतने सारे वीडियो यहां पर अवेलेबल हैं। अभी ये सूची पूरी नहीं है, अभी इसमें कुछ और, चूंकि इसकी क्लास अब इस हफ्ते से रीस्टार्ट हो रही है, पुरानी वाले जो बैच है वह भी रीस्टार्ट हो रहा है, तो इस वजह से वहां पर और भी वीडियो जाएंगे। साथ में नए वाले बैच के भी सारे वीडियो शुरू से उसमें आरंभ किए जाएंगे। उसके साथ साथ हर विषय का डिस्कशन होगा और उसके साथ में नोट्स होंगे। अब साहित्य और समाज है तो साहित्य और समाज कैसे आपस में रिलेट करता है, साहित्य समाज से कैसे प्रभावित होता है, समाज साहित्य को कैसे प्रभावित करता है, साहित्य और संस्कृति में किस प्रकार का अंतर संबंध है, दहेज को दानव क्यों माना जाता है, हालांकि थोड़ा पुराना निबंध है लेकिन आधुनिक शिक्षा, ऑनलाइन शिक्षा की प्रासंगिकता, ये सभी विषयों पर डिस्कशन होता है उसके वीडियो के माध्यम से, और साथ ही साथ उसमें नोट्स भी दिए जाते हैं, नोट्स पूरे के पूरे प्रोवाइड कराए जाते हैं, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं। ये सारी ही बातों पर नोट्स भी प्रोवाइड कराया गया है। इवन हैंड राइटिंग और प्रेजेंटेशन में कैसे सुधार करें इस पर भी बात की गई है, क्योंकि ये एक व्यवहारिक समस्या के रूप में हम लोगों को समझ में आया था कि स्टूडेंट के समझ ये एक प्रमुख समस्या है और हैंडराइटिंग के स्तर पर, प्रेजेंटेशन के स्तर पर निबंध में काम करने की आवश्यकता होती है। तो क्या उसको सीख सकते हैं हम लोग इस समय, और सीख सकते हैं तो कैसे सीख सकते हैं, इन सभी विषयों पर बात होती है। कविता, उद्धरण, सूक्ति, इसका ये आपको दिए जाते हैं नोट्स के फॉर्म में। डेटा बैंक दिया जाता है कि आधुनिक डेटा वहां पर आप डाल सकें, उसके साथ में इकोनॉमिक सर्वे, बजट वगैरह उसके पॉइंट्स डाल सकते हैं। राइटिंग प्रैक्टिस के लिए टारगेट्स दिया जाता है। यहां पर जैसे जैसे आपका टॉपिक होता है वैसे वैसे आपको टारगेट दिया जाता है और उसके साथ साथ में इसका मूल्यांकन भी किया जाता है। यानी ये टारगेट देने के साथ साथ इसका मूल्यांकन भी किया जाता है। ये हमारी पूरी प्रक्रिया रहती है। मूल्यांकन किस प्रकार से होता है तो आप देख सकते हैं यहां पर ये सभी टेलीग्राम ग्रुप में ग्रुप बना हुआ है, जितने भी लोग शामिल होते हैं उस हिसाब से उनका मूल्यांकन किया जाता है। हर एक पीडीएफ का अगर आपको नहीं भी दिखाई पड़ रहा हो तो यहाँ पर मैं डिटेल करके आपको बता देता हूं। और उसके बाद वापस आते हैं हम लोग अब फ्री बैच के बारे में जानते हैं। उससे पहले इसकी फीस पर बात कर लेते हैं। इसकी फीस जो निर्धारित की गई है वो है बारह सौ निन्यानवे रुपए। अब देखिए, अभी ये फीस ऑलरेडी पंद्रह सौ चल रही है जो हमारा पुराना बैच है, लेकिन ये नए बैच में थोड़ा सा डिस्काउंट करने के लिए इनॉग्रल ऑफर के रूप में बारह सौ निन्यानवे इसकी फीस रखी गई है। इसके अतिरिक्त कोई भी शुल्क नहीं है, यानी इंटरनेट चार्जेस और साथ में टैक्स वाला जो पैसा होता है वो इसी में इंक्लूडेड है, ये फाइनल प्राइस है। और उसके साथ साथ यहाँ पर अब पिछली बार हम लोग जब बैच लॉन्च किए थे उस समय में संख्या भी एक तो बहुत ज्यादा हो गई थी और उसमें जो हम लोगों के अतिरिक्त जो बैचेस थे उनका बर्डन बहुत ज्यादा हो गया था, इस वजह से हम लोग को फीस को दो बार बढ़ाना पड़ा था। अभी वो फीस है पंद्रह सौ। अगर आप लोग नया बैच लेते हैं तो वहां पर ये बारह सौ निन्यानवे आपकी फीस रहेगी। निबंध के साथ में यदि आप लोग हिंदी प्रारूपण का भी बैच लेते हैं जहां पर हिंदी ड्राफ्टिंग के समस्त विषयों को कंप्लीट कराया जाएगा तो ये फीस आपकी बैठेगी पंद्रह सौ निन्यानवे रुपए। ये दोनों ही कोर्स हमारे ऐप पर क्रिएट हो गए हैं, आप वहां से इसको जाकर देख सकते हैं। ऐप का नाम है InFocus Civil Academy, उसमें सारी डिटेल्स इसकी और भी अच्छे तरीके से लिखी हुई है। बात करते हैं फ्री बैच पर, यानी फ्री में हम लोग इसकी तैयारी कैसे कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता है, हम लोग हंड्रेड डेज मास्टर प्लान नाम से एक फ्री मेंटोरशिप योजना चला रहे हैं, जहां पर RO ARO की प्री और मेंस के साथ में तैयारी कराई जा रही है। यहां पर हम लोग निबंध से संबंधित सभी चीजों को डिस्कस करेंगे, यानी निबंध का जो फंडामेंटल वीडियोज है, फंडाज क्लियर करने के लिए जो वीडियो यहां पर दिए जाएंगे, उसी प्रकार से यहां पर भी चीजों को लाइव आकर के अथवा रिकॉर्डेड वीडियो के रूप में यहां पर भी डिस्कस किया जाएगा। उसके साथ साथ में विभिन्न विषयों पर डिस्कशन होगा और उसके साथ जो भी प्रमुख विषय पूछे जाते हैं, टॉपिक्स पूछे जाते हैं, उस पर डिस्कशन होगा। उसके साथ में कुछ कुछ जो डिस्कशन जितनी भी चीजें होंगी वो यहां पर होंगी, परंतु अंतर यहां पर यह होगा, इन दोनों में अंतर इस स्तर पर होगा, क्योंकि काफी समानताएं रहेंगी, परंतु अंतर यह होगा कि यहां पर जो नोट्स दिए जाएंगे वो पहली बात तो नहीं होंगे, क्योंकि आप समझ ही रहे हैं कि यहां पर पेड बैच से इनके साथ में दरअसल वो अन्याय होगा अगर हम लोग यहां पर नोट्स वगैरह देंगे। और उसके साथ में ये जो यहां पर इवैल्यूएशन वाला प्रोसेस है वो हम लोग नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास पहले वाले ही बैच के निबंध काफी सारे हो जाते हैं, लगभग साठ सत्तर निबंध ऐसे हो जाते हैं जो प्रति सप्ताह हम लोगों को चेक करने रहते हैं, मतलब मुझी को चेक करने रहते हैं। और उसके बाद ये जब बैच क्रिएट हो रहा है तो उसका भी अपने आप में बर्डन रहेगा। तो हमारे लिए संभव ही नहीं है कि हम लोग इतनी बड़ी संख्या में निबंध चेक कर सकें। तो इस वजह से यहाँ पर इवैल्यूएशन का प्रोसेस नहीं होगा, नोट्स नहीं मिलेंगे। उसके अलावा वीडियो के स्तर पर आपको जितना भी हर संभव कोशिश हमारी रहेगी कि आपकी हेल्प हो सके, अर्थात जो लोग भी आ, किसी कारणवश भी इसको खरीदने में सक्षम नहीं है वो यहाँ पर इससे लाभान्वित हो सकें और उसका फायदा ले सकें। ये हमारे मेंटोरशिप प्लान में पहले से भी हम लोगों ने कमिट किया था और वो चीज पर हम लोग अभी भी टिके हुए हैं। कुछ लोगों का ऐसा भी सजेशन आया है कि वो कह रहे हैं कि एक अलग से ग्रुप बना दिया जाए और वहां पर निबंध के लिए प्रैक्टिस करने को दिया जाए और ताकि सब लोग आपस में चेक कर सकें। देखिए, मैं आपको क्लियर कट बता दे रहा हूं, हम लोगों ने जब अपने चैनल की शुरुआत की थी उस समय में हम लोग यही काम करते थे, परंतु कुछ लोग इतने बदतमीज होते हैं कि वो उसका गलत उपयोग करते थे। जैसे वहां पर कई सारे ऐसे भी लड़के, क्योंकि हमें अब कोई निबंध पोस्ट करना होगा किसी भी व्यक्ति को, तो वो फिर उस ग्रुप को हमें खोलना होगा और ग्रुप को खोलने पे कोई भी व्यक्ति किसी का भी नंबर या उसके कॉन्टेक्ट में चैट कर सकता है, जिसका लोग दुरुपयोग करते थे अश्लील मैसेज या वीडियो फोटो भेजने में। इस कारणवश हमें उसे बंद करना पड़ा और तभी हम लोगों ने पेड बैच अपना पहला लॉन्च किया था। तो इस वजह से हम लोग ये काम नहीं कर सकते हैं। यहां पर जो फ्री बैच होगा उसमें आपको कई सारे वीडियोस के स्तर पर बहुत ज्यादा सहायता मिलेगी, उस बात पर मैं अभी भी टिका हुआ हूं। यहां पर जो इवैल्यूएशन वाला प्रोसेस है उसको कर पाने में हम लोग सक्षम नहीं है, ये केवल और केवल पेड बैच के लिए ही होगा। साथ में जो पीडीएफ नोट्स वगैरह मिलेंगे, जो कविता सूक्ति उद्धरण मिलेंगे, जो डेटा बैंक इत्यादि मिलेंगे, वो भी केवल पेड बैच में ही मिल सकेंगे। और उसके साथ साथ यदि आप हिंदी का भी बैच लेते हैं तो हिंदी में प्रारूपण से संबंधित जितनी भी चीजें होती हैं वो सभी को यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा। यानी प्रारूपण में आपका लेटर्स वगैरह आता है, उसका भी प्रैक्टिस वगैरह कराया जाएगा। आप कहीं पे भी जाएंगे, आप जो मार्केट में टेस्ट सीरीज वगैरह मेंस के स्तर पर चलती हैं, वो टेस्ट सीरीज ही अपने आप में काफी महंगी होती है। परंतु यहाँ पर हम लोग जो प्राइस रखे हैं वो इस हिसाब से ही रखे हैं कि ज्यादा से ज्यादा लोग इससे लाभान्वित हो सकें, कम प्राइस में लाभान्वित हो सकें। और जहां पर भी इस प्रकार के बैच चल रहे हैं उनमें कहीं पर भी इवैल्यूएशन जैसा कोई चीज नहीं है, जबकि हम लोग यहाँ पर अनलिमिटेड निबंधों का इवैल्यूएशन करते हैं। आप जितने भी निबंध लिख सकते हैं उन सभी का हम लोग इवैल्यूएशन करते हैं। दो से तीन दिन, चार दिन में आपके निबंध वापस भी मिल जाते हैं चेक होकर के, और उसके साथ में जो भी गलतियां हैं, त्रुटियां हैं, उन सभी को हाईलाइट मार्क किया जाता है। उम्मीद है आप लोग जिस भी तरीके से जुड़ना चाहें, पेड बैच में जुड़ना चाहें तो आपको ऐप में, InFocus Civil Academy नाम के ऐप में जाकर के वहां पर पेमेंट करना होगा। और अगर आप लोग फ्री बैच से जुड़ना चाहें तो आपको हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है, जिसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है, उसमें जाकर के आपको जुड़ जाना होगा। वहां पर ये सभी चीजें, इसके साथ में और भी कई सारी चीजें प्री और मेंस के स्तर पर कराई जा रही हैं, डेली टेस्ट नोट्स इत्यादि दिए जा रहे हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। निबंध के अतिरिक्त जो और भी वीडियो हैं उनको जानने के लिए, समझने के लिए हमारे साथ बने रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।